हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स CTET का फॉर्म फिल करते समय आप लोग बहुत सारे मिस्टेक कर रहे हो। बहुत सारे बच्चे हमें मैसेज करके बता रहे हैं कि इसमें हमें कौन सा कोड डालना है। कोड से रिलेटेड मिस्टेक आप लोगों का हो रहा है और साथ साथ कुछ कंफ्यूजन भी लेकर के आप घूम रहे हो। और इसके बारे में हमने आपको पहले भी इंफॉर्मेशन दे दी है, पहले भी बहुत सारे वीडियोस हमने बना करके आपको बताया है, लेकिन अभी भी अगर कंफ्यूजन है तो बिल्कुल ये होना नहीं चाहिए, इसलिए आपकी स्पेशल रिक्वेस्ट पे ये वीडियो लाया गया है जिसमें हम कोड से रिलेटेड बात करेंगे कि कौन सा कोड आपका जो है CTET में फॉर्म फिल करते समय डालना है। एकदम केयरफुल रहना। अपीयरिंग वाले स्टूडेंट भी फॉर्म भर सकते हैं, आप लोग अच्छी तरीके से जानते हो। अगर आप बीएड, डीएलएड, जेबीटी, बीटीसी जो भी कर रहे हो उसमें एडमिशन अगर आपने लिया है तो फॉर्म फिल कर सकते हो, लेकिन कोड आपका अलग हो जाएगा। कोड वो नहीं होगा जो कि बीएड और डीएलएड स्टूडेंट जो पास हो चुके हैं उन लोगों के लिए। तो हम आज इस वीडियो में स्पेशली कोड के बारे में ही बात करेंगे जिसको लेकर कंफ्यूजन है। अगर अभी भी इस, इस वीडियो के बाद भी कोई कंफ्यूजन रहेगा, गलत फॉर्म मत भरना, क्योंकि रिजल्ट आ भी जाएगा फिर उसके बाद वो रिजल्ट आपके किसी काम का नहीं रहेगा। तो इस अगर आपको इस वीडियो के बाद कंफ्यूजन रहेगा तो आप हमें इस वीडियो में जो है कमेंट करके बताना, जिससे कि हम और डिटेल से आपको फॉर्म भरते समय क्या-क्या चीजें करनी है वो सब बता, उसके लिए सबके लिए जो है वीडियो लेकर आएंगे। चलिए फिलहाल ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आप लोग को जो है बीएड से रिलेटेड क्लासेस, टीचिंग से रिलेटेड क्लासेस, इंफॉर्मेशन, नोट्स सभी दिए जाते हैं। CTET का क्लास अभी जो है हम रन कर रहे हैं हमारे दूसरे चैनल catalyst Soni 2.0 पर। मंडे टू फ्राइडे 5 बजे क्लासेस होते हैं जिसमें हम पीवाईक्यू करते हैं। पीवाईक्यू ही हम अभी लेकर के चल रहे हैं। 2016 का पीवाईक्यू कंप्लीट कर चुके हैं, 2018 का कंप्लीट कर चुके हैं एंड 2019 का पीवाईक्यू कर रहे हैं। उसका फ्री मटेरियल हमारे ऐप catalyst Soni ऐप पर दिया जाता है, तो वहां से जाकर के जो भी पढ़ाया जा रहा है उसका पूरा कंप्लीट फ्री मटेरियल आपको ले सकते हो और टेस्ट भी अवेलेबल है तो आप वहां पे टेस्ट भी दे सकते हो। चलिए बात करते हैं इसको लेकर के, इसको लेकर के जो कंफ्यूजन आप लोगों में फैल रहा है उस पर हम बात करेंगे कोड को लेकर के। देखो ऐसा होता है ना कि जनरली हम अलग-अलग वीडियो में जो है कोड से रिलेटेड बात कर लेते हैं तो आप लोगों को पता नहीं समझ में नहीं आता है या क्या होता है, आप लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हो। तो चलो भाई हम आज सिर्फ और सिर्फ कोड के बारे में बात करेंगे और कुछ नहीं। सबसे पहली बात करते हैं डीएलएड स्टूडेंट के लिए जिन जो अप्लाई करना चाहते हैं, अपीयरिंग में है, डीएलएड में अभी एडमिशन लिया है और वो CTET क्लियर करना चाहते हैं, तो उनका कोड क्या होगा 1 टू 5 के लिए, क्योंकि 1 टू 5 में आप बीएड तो अप्लाई नहीं करेगा, सिर्फ डीएलएड अप्लाई करेगा, है ना, ये पता ही होगा आप लोगों को। तो 1 टू 5 में बीएड वाले स्टूडेंट अप्लाई करना ही नहीं, आप लोगों के लिए वैसे है भी नहीं ऑप्शन, लेकिन आपको आप, अभी भी आप लोग क्वेश्चन पूछते रहते हो तो मैं बता दूं नहीं है।
तो जो डीएलएड स्टूडेंट है और जो अपीयरिंग में है, अभी अभी आपने एडमिशन लिया है या फिर आपका एक साल एडमिशन का हो गया, जो भी है रीजन है, तो आपको ये कोड नंबर वन डालना है। देखिए ग्रेजुएशन एंड पास और अपीयरिंग इन फाइनल ईयर, अगर ग्रेजुएशन के बाद आपका डीएलएड हो रहा है तो ग्रेजुएशन एंड पास और appearing in final year of two year diploma in elementary education, ये वाला आपको डालना है कि आपका दो साल अगर, अगर आप जो है सेकेंड ईयर में हो डीएलएड के तो। अब देखो इसमें ये भी क्वेश्चन आएगा आ, कि आप लोगों का जैसे कि मान लो ऐसे बच्चे जिन्होंने कि अभी एडमिशन लिया है वो लोग, तो उसके लिए भी आपको इसमें ऑप्शन दिया गया है, वो ऑप्शन आपको चुनना पड़ेगा। तो आपको ध्यान से ये देखना है कि आपका ऑप्शन कौन सा जा रहा है। तो अगर आप सेकेंड ईयर में हो तो आप ये वाला ऑप्शन जो है वन नंबर ऑप्शन जो है अपीयरिंग में हो डाल दोगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर सेकेंड ऑप्शन की बात करें तो बीएड वाला ऑप्शन दिया गया है, लेकिन बीएड अब अप्लाई नहीं कर सकते हैं। क्लियर सुनो, कुछ कुछ बच्चे बोलते हैं कि मैम मेरा ग्रेजुएशन में जो है फिफ्टी परसेंट नहीं है, फोर्टी फाइव परसेंट है, जैसे कि पहले वाले में देखा। तो अगर ऐसा है आप लोगों को, अगर आप लोगों का फिफ्टी परसेंट नहीं है, फोर्टी फाइव परसेंट है, तो आप तीन नंबर वाला अप्लाई करोगे, graduation with at least forty five percent marks and passed DElEd और बैचलर डिग्री जो भी, तो ये आप लोगों का जो है तीन नंबर आ जाएगा। तो आपको अपने क्राइटेरिया के अनुसार देख करके करना है, दूसरे कोई क्या कर रहे हैं उससे नहीं करना है। अब बात कर लेते हैं हम लोग पेपर टू वाले कोड को लेकर के। पेपर टू में बीएड वाले स्टूडेंट जो है अप्लाई कर सकते हैं, डीएलएड वाले स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर पेपर टू में पहला देखोगे ग्रेजुएशन इन पास और appearing in final year two year diploma in elementary education by whatever. जो डीएलएड वाले स्टूडेंट है वही वन नंबर डालेंगे अगर वो सेकेंड ईयर में है तो। आ, फिर अगर सेकेंड नंबर देखोगे तो एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट पास मार्क्स है और आप लोग का ग्रेजुएशन में और पोस्ट ग्रेजुएशन में पास और appearing in final year bachelor degree. अगर बीएड में सेकेंड ईयर में हो, फाइनल ईयर में हो और आपने मार्क्स ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाया है तो आप दो नंबर वाला डालोगे। ज़्यादातर दो नंबर वाले ही बच्चे बीएड वाले में डालते हैं, ठीक है। तीसरा वाला जो है जिनका 45 परसेंट मार्क्स है उन लोगों के लिए है कि ग्रेजुएशन में ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनका 45 परसेंट मार्क्स नहीं, फिफ्टी परसेंट मार्क्स नहीं होता है, 45 परसेंट मार्क्स होता है, तो वो इसमें डाल सकते हैं। चलो आगे बढ़ेंगे, एक और आप लोगों को दिखा दूं, ये वाला ही इसके बारे में बात कर रही थी। अगर आप लोग का पोस्ट ग्रेजुएशन है, अगर आप मास्टर के बेसिस पे भर रहे हो फॉर्म, तो post graduation with a minimum 55% marks और इक्विवेलेंट ग्रेड एंड पास और appearing in final year of three integrated BEd और डीएड डीएड वाले में अपीयरिंग में हो आप और आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में 55% मार्क्स है, तो अगर पोस्ट ग्रेजुएशन के बेसिस पे भर रहे हो तो आपको ये डालना पड़ेगा। तो आपको सोच समझकर अपना ऑप्शन कोड का लेना है। अब बात करते हैं वैसे स्टूडेंट जो कि अभी देखिए any candidate qualified BEd program और recognized by the NCTE eligible appear in TET CTET moreover as per the बोल सकते हो टेट के गाइडलाइन के थ्रू जो ग्यारह दो दो हज़ार एक को ग्यारह को हुआ है वो लोग करेंगे। जो पास है, जो पास आउट है, जो बीएड कंप्लीट कर चुके हैं और ctet का फॉर्म भर रहे हैं, वो अपना सात नंबर डालेंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो सिंपल तरीके से एक बता देती हूँ, अगर आप लोग जो है वन टू फाइव में पेपर में फॉर्म भरो, मैक्सिमम का मैं बता रही हूँ, किसी का अगर अलग क्राइटेरिया है तो प्लीज कमेंट करके पूछ लोगे। वन टू फाइव में हो, डीएलएड में अपीयरिंग में हो तो वन नंबर डाल दोगे। सिक्स टू एट में फॉर्म फिल कर रहे हो, अपीयरिंग में हो आप लोग, तो आप लोग को दो नंबर वाला जो है वो डाल देना है। और अगर आप पास कर चुके हो, बीएड वाले के लिए ये है, ठीक है, और ये वाला तो डीएलएड वालों के लिए ही है, ठीक है। और अगर आपने पास कर लिया है तो आप फिर सात नंबर डालिए, सिंपल। तो आप लोग को इसके अनुसार सात और दो में कंफ्यूज हो रहे थे कि हम दो नंबर डालें या सात नंबर डालें, तो आपको अपीयरिंग में है तो दो नंबर डालेंगे, सात नंबर नहीं डालेंगे, एकदम क्लियर। चलिए और बात कर लेते हैं आप लोगों का जो है बहुत सारे क्वेश्चन ctet को ये लेकर के हो रहा है कि क्या हम लोग पेपर वन बीएड वाले पेपर वन डालें या नहीं डालें, अभी क्या होगा। नहीं डालो, अभी डालने का कोई मतलब नहीं बनता है, सिर्फ पेपर टू डालो। अगर by the way in future जा करके कुछ ऐसा चेंजेस होता है तो ठीक है, फिर से ctet का भाई आ जाएगा, एक साल में दो दो बार एग्जाम होता है, वैसा कोई पंगा नहीं है। अभी फुल फोकस पेपर टू पे करो और उसको क्लियर करो। पेपर टू थोड़ा डिफिकल्ट है तो उसको निकालना बहुत ज़रूरी है, इसलिए पेपर टू पे फोकस करेंगे, ठीक है। ये चीज़ें ctet के स्टूडेंट के लिए। मॉक टेस्ट आप लोगों को देना बहुत ज़रूरी है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कम से कम दस साल वाला कर लेना बाबू, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी दस साल वाला क्या क्वेश्चन सेट करने में। ctet के वेबसाइट से भी मिल जाता है, आप चाहें तो हम आप लोगों को प्रोवाइड कर देंगे हमारे ऐप पर, ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसमें बहुत जल्दी मैं प्रोवाइड कर ही दूंगी, तो वहाँ से आप ले सकते हो। चलो मैं आपको दिखाई दूंगी ctet के साइट से, ctet के साइट से आप लोग को जो है किस तरह से निकालेंगे, ये चीज़ें भी आपको जो है बता दिया जाएगा। क्लास में ही मैं आपको बता दूंगी किस तरह से आप ctet के साइट से क्वेश्चन पेपर निकाल सकते हैं, आंसर की निकाल सकते हैं, मैच कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो क्लास पाँच बजे वाला जरूर ज्वाइन करना, मंडे टू फ्राइडे क्लासेस चल रहे हैं अभी। इससे रिलेटेड और कोई कंफ्यूजन या क्वेश्चन है, खास करके आप लोगों को इसको लेकर के, अपने कोड को लेकर के बेधड़क पूछिए, इस वीडियो में कमेंट कर दीजिए, या फिर नंबर भी मैं आपको दे ही देती हूँ, नंबर पे भी आप जो है कांटेक्ट कर सकते हो, seven three two triple zero one nine zero seven, इस पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। आ, दूसरा जो चीज़ आप लोगों का जो क्वेश्चन होता है कि हम पेपर टू की तैयारी कैसे करें, पेपर टू की तैयारी एनसीईआरटी की बुक से कीजिए, नो डाउट। सिक्स टू एट की बुक उठाइए और उससे कीजिए पेपर टू वाले बच्चे। एनसीईआरटी की बुक, साइंस है तो साइंस का बुक उठाइए, आप लोग का कॉमर्स है तो सोशल साइंस का उठाइए, और अगर सोशल साइंस है आपका तो आपको सोशल साइंस, आर्ट्स, हिस्ट्री ये सब है तो आपको सोशल साइंस लेना है। कॉमर्स वाले बच्चे भी सोशल साइंस पढ़ेंगे, ये बात एकदम दिमाग में क्लियर रख लेना, ठीक है। तो चलिए अच्छे से तैयारी कीजिए और कोई भी हेल्प की ज़रूरत है एकदम पूरी तरीके से फ्री में हेल्प किया जाएगा। बाकी लोगों की तरह ना ही पेड कोर्स ना ही कुछ दिया जाएगा। आप सिर्फ एक बार बताइए कि आपको कहाँ पे हेल्प की ज़रूरत है, किस चीज़ की ज़रूरत है, आपको बिल्कुल मदद किया जाएगा, ठीक। चलिए फिर मिलूंगी, till then have a nice day.